गाइस मैं लीना कुमारी, आप सभी का स्वागत है आपके channel tension free paper time में। बच्चों कैसे हैं आप? I hope आप सभी अच्छे होंगे और अच्छे से प्रिपरेशन कर रहे होंगे। सो, बच्चों आज की क्लास में हम IGNOU की बुक का थर्ड चैप्टर पढ़ने वाले हैं, मानव विज्ञान की दृष्टि से पर्यटन। लास्ट क्लास में हमने पार्ट सेकंड पढ़ा था, अगर नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, आप पार्ट वन और पार्ट टू देख सकते हैं। सो, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले वीडियो पे पहली बार है तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चैनल में आपको मिलती रहती है। सो, बच्चों ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है क्योंकि यही वो चैप्टर है जिससे आप सारे चैप्टर जितने भी आपके मानव विज्ञान की बुक में दिए गए हैं उसको समझ पाएंगे, क्योंकि यहीं से शुरुआत होती है मानव विज्ञान की दृष्टि से पर्यटन। आप जितना भी चैप्टर पढ़ेंगे वो मानव विज्ञान की दृष्टि से ही पढ़ने वाले हैं। तो ये चैप्टर बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है। मानव विज्ञान में पर्यटन के अध्ययन का इतिहास। बच्चों मानव विज्ञान को पढ़ने से पहले कि किस प्रकार से उसका इतिहास रहा है उसे जान लेना ज़्यादा आवश्यक है। अध्ययन में मानव विज्ञान का प्रवेश सहयोग से हुआ था। वेलम स्मिथ जो 1946 में लॉस एंजेल्स सिटी कॉलेज में भूगोल और मानव विज्ञान पढ़ा रहे थे, को पर्यटन पर एक कोर्स विकसित करने के लिए कहा गया था। तो उन्होंने अपने मौलिक कार्य हॉस्टर्स एंड गेस्ट्स की रचना की। 1977 में पहली बार प्रकाशित हुई। इसका उद्देश्य छात्राओं को एक पूरी दुनिया से नई दुनिया के बारे में सिखाना था जो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद उत्पन्न हुई थी। पर्यटन की दुनिया के बारे में अपनी विशेषज्ञता के कारण 1950 और 1960 के दशक में वह यूरोप और एशिया सहित दुनिया के विभिन्न हिस्सों की यात्राओं के लिए लोकप्रिय और बहुप्रतिष्ठा सदस्य बने वेलम स्मिथ। बच्चों कहने का तात्पर्य यह है कि जो वेलम स्मिथ थे वो एक टीचर थे। वो अपने एक यूनिवर्सिटी लॉस एंजेल्स सिटी के कॉलेज में 1946 में भूगोल और मानव विज्ञान के बारे में पढ़ा रहे थे। तभी उनके प्रोफेसर ने आके कहा कि आपको पर्यटन पर एक कोर्स विकसित करना है। तो उन्होंने एक कोर्स विकसित किया अपने मौलिक कार्यों से, जिस हॉस्टल एंड गेस्ट्स की उन्होंने रचना की। वो को 1977 में उन्होंने पहली बार अपनी पुस्तक को प्रकाशित किया था और इस पुस्तक का जो उद्देश्य था कि जो द्वितीय विश्व युद्ध हुआ था उससे जो नई दुनिया उत्पन्न हुई थी और नई दुनिया का जो इन्वायरमेंट था उससे अवगत कराना था। इसी को उद्देश्य समझते हुए उन्होंने पर्यटन के ऊपर अपनी एक पुस्तक छापी और इस प्रकार 1950 और 1960 के दशक में उन्होंने यूरोप और एशिया के सहित दुनिया के विभिन्न हिस्सों की यात्राओं के लिए लोकप्रिय व बहुप्रतिष्ठा सदस्य बन गए। और प्रकार 1970 के आरंभ में स्मिथ ने हॉस्टस एंड गेस्ट्स के लिए कार्यक्रमों की शुरुआत की। उन्होंने अमेरिका, बच्चों जो 1970 हुआ था उस दौरान स्मिथ ने अपनी पुस्तक जो हॉस्टेस एंड गेस्ट्स की रचना की थी उसके कार्यक्रम उसको एक पुस्तक के रूप में जब बना लिया, अब उस वक्त था उसको सबके सामने लेकर आने का, उसके ऊपर काम करने का, एक प्रैक्टिकली रूप निरूपित करने का था। उन्होंने अमेरिका एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन ए ए के समाचार पत्र में पर्यटन के अध्ययन में रुचि रखने वाले मानव विज्ञानों को शोध में भाग लेने और इस नए क्षेत्र को आगे ले जाने के लिए आमंत्रित किया और उत्सुक उत्तरदायित्वों की एक अच्छी संख्या प्राप्त की। यह अमेरिकन एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन की 1974 में मैक्सिको सिटी में बैठक में पर्यटन पर एक सत्र के रूप में प्रकाशित हुआ, जहां 35 से अधिक प्रतिनिधित्व ने अपने विचार और निष्कर्ष प्रस्तुत किए और इस प्रकार धीरे धीरे पर्यटन को लेकर कई विचारकों ने अपने विचार प्रकट किए और समाज व सरकार का ध्यान पर्यटन की ओर आकर्षित किया, जिससे पर्यटन में धीरे धीरे विकास ने एक नई प्रगति की ओर अपना मुख मोड़ा। और आज हम देख सकते हैं कि पर्यटन एक उद्योग के रूप में उभर कर आया और कुछ महत्वपूर्ण विचार इस प्रकार है जिनका महत्वपूर्ण योगदान रहा। जैसे बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि जब जब 1970 में वेलथ स्मिथ ने अपनी पुस्तक होस्ट एंड गोस्ट के लिए कार्यक्रम प्रस्तुत किया तो अमेरिका के एंथ्रोपोलॉजिकल एसोसिएशन ए ए समाचार पत्र के द्वारा उन्होंने सभी जितने भी पर्यटक मानव विज्ञान का जब अध्ययन कर रहे थे उससे जो उत्साहित हुए थे, जिनका भी इंटरेस्ट था उन सभी को इसमें शामिल किया और पर्यटन के अध्ययन में रुचि रखने वालों को छांटा, जिसमें 35 से अधिक ज़्यादा प्रतिनिधित्व इसमें शामिल हुए। साथ ही मैक्सिको की सीट जो हुई थी बैठक पर्यटन को लेकर, उसमें उन्होंने अपने निष्कर्ष, अनुभव व पर्यटन को लेकर उनके क्या थॉट्स थे उन सभी को सम्मुख रखा और आगे बढ़ाने का कार्य किया। और उसमें कुछ महत्वपूर्ण विचारक रहे हैं जैसे Theron Nunez, Nelson Governor, Dean McConnell आदि। यह वो महत्वपूर्ण विचारक थे जिन्होंने पर्यटन को और प्रकाशित व बढ़ावा देने में सपोर्ट किया और इन सब विचारों ने पर्यटन को विकसित किया और समय बीतता गया और कुछ समय बाद अन्य मानव विज्ञानी अमांडा स्टोंजा प्रकाश में आए, जो एक शब्द इको tourism को चर्चा में लाए। यह साहित्य की समीक्षा के साथ पर्यावरणीय पर्यटन तथा जिसे सामाजिक वैज्ञानिक ने अतीत में प्रकाशित किया था, उसने इस शाखा को मौलिक रूप से विषय कहा, जिसका मुख्य ध्यान राजनीतिक अर्थव्यवस्था, सामाजिक परिवर्तन और विकास पर था। एक रुचि के रूप में इको tourism पर्यावरण मानव विज्ञान की वृद्धि से जुड़ा है, जो अब मानव विज्ञान की एक प्रमुख शाखा है। स्टोंजा के बाद Peggy West, James Carrier, Jim Igoe, Stokers, Robert Fletcher जैसे अनेक मानव शास्त्रों के नाम उल्लेखनीय हैं, जिन्होंने पर्यटन का अध्ययन इको tourism में किया है। कहने का तात्पर्य बच्चों ये है, जब पर्यटन का विकास धीरे धीरे होता रहा और उस दौरान अमांडा स्टोनेज आए, जिन्होंने इको tourism को चर्चा में लेकर आया कि किस प्रकार से हम अब इको tourism कर सकते, इको मतलब इकोनॉमिक्स से जोड़ते हुए हम tourism का विकास करते हैं। तो इन्होंने ही हमारे सम्मुख tourism को रखा कि किस प्रकार से हम, हमारा जो tourism है वो उससे हम पैसे भी कमा सकते हैं। जैसे बाहर के विदेशी लोग हैं, हमारे देश में आते कुछ भी चीज़ें हैं, वो किस प्रकार से आकर उनकी हम प्राथमिक आवश्यकता को पूरा करते हुए अपने देश के गौरव से या अपनी स्मारक चीज़ों से जो भी हमारे इतिहास है उसे जोड़ते हुए हम पैसा भी कमा सकते हैं बाहर के लोगों से। इस प्रकार ये इकोसिस्टम tourism का कन्वर्ट हुआ और बहुत सारे विचारक आए और उन्होंने बताया कि हमारी सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक नीतियाँ, हमारी सांस्कृतिक नीतियाँ किस प्रकार से जब उसका अध्ययन हुआ, धीरे धीरे वो डेवलपमेंट से और अन्य पहलुओं की ओर भी गया और हमने उन सभी का अध्ययन करते हुए ये समझा कि ये एक प्रकार से इको tourism है। क्यों? क्योंकि बाहर के जितने भी विदेशी लोग होते हैं वो हमारे पर्यावरण से, हमारी आर्थिक चीज़ों से, हमारी सामाजिक रीति रिवाज संस्कृतियों से आकर्षित होकर हमारे देश में आते हैं और इस प्रकार जब वो भ्रमण करते हैं, यात्रा करते हैं, तो कहीं ना कहीं उन्हें प्राथमिक आवश्यकताएं चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। उन सभी चीज़ों से कहीं ना कहीं एक वैल्यू क्रिएट होती है, वही एक प्रकार से इको सिस्टम कहलाता है। और इस प्रकार से इको सिस्टम से लेकर ये कुछ महत्वपूर्ण विचारक रहे जिन्होंने इको सिस्टम को और आगे ले जाकर इसके ऊपर ध्यान आकर्षित करने के ऊपर जोर दिया है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है पर्यटन और मानव जाति पर वर्णन। पर्यटन की जांच करते समय कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। ऐसा इसलिए है कि पर्यटन स्थल, पर्यटक, मेजबान सभी की स्थिति दिलचस्प है लेकिन जटिल भी है, जिससे पर्यटन अन्वेषण मतलब होता है खोज और जटिल हो जाती है। बच्चों, पर्यटन की जब जांच करते हुए पता चला कि हमें किसी भी रीति रिवाज को, उसकी संस्कृति को, उसके पहनावे को, उसका पूरा सामाजिक महत्व को समझने के लिए और खुद को अपनाने के लिए कितनी सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है, उसकी खोज, उसका मतलब एक पूरा तरीके से हम कह सकते हैं उसके इतिहास, उसका राजनीतिक, सांस्कृतिक, सामाजिक स्थिति बिल्कुल डिफरेंस होती है एक पर्यटक की और एक मेज़बान की, मतलब मूल निवासी की। अगर हम किसी भी देश विदेश में जाते हैं, उनके मूल वासी की और पर्यटक जो होता है उनके, उनकी दोनों की ही आर्थिक स्थिति, सामाजिक, सांस्कृतिक रीति रिवाज, उनका पहनावा, ओढ़ना, खान पीन, वो सारी चीज़ें ही एक दूसरे से अलग होती है। और इस प्रकार उन सब चीज़ों को समझने के लिए, उसकी खोज करने के लिए ये दोनों ही एक जटिल और अन्वेषण की खोज के रूप में उभर कर आते हैं। ठीक है बच्चों, मानव जाति वर्णन मानव विज्ञान जांच का आंतरिक हिस्सा है। यह एक कार्य प्रणाली है जिसमें खुद को पहले एक विधि के रूप में और फिर एक उत्पाद के रूप में स्थापित करने की विश्वसनीयता है। इसमें समय की लंबी अवधि के लिए लोगों के साथ प्रत्यक्ष जुड़ाव और अधि अधिमानत संस्कृतियों के बारे में प्रमाणिक जानकारी इकट्ठा करने के लिए स्थानीय भाषा का उपयोग शामिल है। पर्यटन अध्ययन के मामले में उपयोग की जाने वाली यह पद्धति उन पहलुओं को उठाती है जिन पर ध्यान देने की आवश्यकता है। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि हम सभी लोगों की जो जातियाँ होती है, किसी की हिंदू धर्म की हो गई, जो हमारी कास्ट रिलीजियस होते हैं वो सभी के अलग होते हैं। जब मानव विज्ञान का उन सभी के ऊपर जांच करने का, आंतरिक चीज़ों का उनके ऊपर एक्सपेरिमेंट करने का, उनको अध्ययन करने का बिल्कुल डिफरेंट उनका एक्सपीरियंस रहा। उन सभी में उन्होंने देखा कि किस प्रकार से उनकी सामाजिक आर्थिक संस्कृतियों को उन्होंने समझा, उनके रीति रिवाज, उनके पहनावे को किस प्रकार से समझा, उनकी भाषा को किस प्रकार से समझा, उनका पूरा रवैया। हर एक देश की, हर एक विदेश की अपनी एक लैंग्वेज होती है, अपना एक कल्चर होता है, अपना रीति रिवाज, रूल रेगुलेशंस होते हैं, उन सभी को समझना बहुत ही डिफ़िकल्ट होता है। और यह जो मानव विज्ञान है वो उन सभी मुद्दों को उभार कर लेके आता है कि यह भी एक इम्पोर्टेंट मुद्दा है, इस पर भी चर्चा करनी चाहिए। ये कहीं ना कहीं हमारे मानव का अध्ययन करते हुए उसके इम्पोर्टेंस को दिखाता है और इस प्रकार से मानव जाति एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है पर्यटन के अंदर। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है कार्य क्षेत्र व पर्यटक स्थल। बच्चों, कार्य क्षेत्र और पर्यटक स्थल एक प्रकार से वह प्रक्रिया होती है जहाँ पर हम किसी भी कार्य क्षेत्र के लिए यात्रा करते हैं। कोई भी पर्यटक स्थल हो सकता है जहाँ पर पर्यटक जाना चाहता है, जैसे कोई भी शिमला हो गया, मनाली हो गई, गोवा हो गया, तो वो सारे पर्यटन स्थल होते हैं। अब पर्यटक पे डिपेंड करता है वो जो यात्रा कर रहा है वो किस के लिए कर रहा है। तो ये दोनों एक तरीके से यही हमें दर्शाते हैं कि कार्य क्षेत्र मतलब अपनी व्यवसाय से रिलेटेड कोई यात्रा या फिर ऐसा कोई स्थल जिससे वो आकर्षित हुआ है, तो उन दोनों को ये दर्शाती है। अब पढ़ते हैं इसके पर्यटक स्थल में से अधिकांश ऐतिहासिक रूप से महत्वपूर्ण रहे हैं और लोग उन स्थानों के बारे में अपने मन की आंखों में अद्वितीय या आदर्श छवि को पुनर्बनाने के लिए आते हैं। इस तरह के एक स्थान की छवि पर्यटकों को विभिन्न जगहों को देखने का अवसर देती है, क्योंकि यह उनकी कल्पना में पढ़ा गया है और यह उनके द्वारा पढ़े गए विवरण से है जो चित्र उन्होंने कहीं और से देखा है। इससे उनमें एक विदेशी छाप पैदा होती है। जब वह वास्तव में देखते हैं तो वह इसे वैसा ही चाहेंगे जैसा उन्होंने कल्पना की थी। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि हम किसी भी जगह पर जाते हैं, किसी भी धर्म स्थल से, कोई भी चीज़ से जब भी पर्यटक आकर्षित होता है तो उसका स्वप्न देखता है तो वो उससे इमेजिनेशन कल्पना करने लग जाता है और जब वो जाता है वहाँ पर भी वो वही वैसा ही चीज़ देखना चाहता है। जैसे हम एग्जाम्पल से समझ लेते हैं, हम गोवा जाते हैं, हम उसकी छवि बनाते हैं, जैसे हमने कई न्यूज़पेपर में पढ़ा, आ, कोई एडवर्टीज़मेंट देख ली, किसी भी पत्रिका में पढ़ लिया, तो किसी न्यूज़पेपर में देख लिया, तो गोवा मतलब ऐसी सिटी हम कह सकते हैं जहाँ पर बहुत सारी पॉपुलेशन गर्मियों के दौरान जाती है और बहुत ही बहुत ही इंजॉयमेंट करती है। तो जब भी हम कहीं पे भी जाते हैं किसी भी चीज़ से आकर्षित होकर, तो हम उस चीज़ का स्वप्न कर लेते हैं उस तस्वीरों को देखकर, और जब हम वहाँ पर जाते हैं तो हम उस चीज़ की वास्तविकता से रूबरू होते हैं। एक तो ये एग्जाम्पल है। दूसरा हम धर्म स्थल से कोई एग्जाम्पल ले लेते हैं। हमने बहुत सारे धार्मिक स्थल देखे हैं, जैसे हम अमरनाथ ले सकते हैं, वैष्णो देवी मंदिर ले सकते हैं, बहुत सारे धार्मिक स्थल होते हैं। उनसे हम कभी ना कभी जिन जो व्यक्ति धर्म आस्था से लीन होता है, जिनका विश्वास होता है, वो टेम्पल्स को उस तरीके से देखते हैं कि हाँ ये भी है एक तरीके से, ये इस तरीके से बना हुआ है, ऐसे दर्शन करने, ऐसे लाइंस लगेगी, ऐसा ये होगा, ऐसा वो होगा, इस तरीके से हम प्रकाश लाएंगे। तो पहले ही वो उस चीज़ की पढ़कर या देखकर, एडवर्टीज़मेंट देखकर इमेजिनेशन बना लेता है और इस प्रकार से जब वो उस स्थल पर जाता है तो उसके मन में उसी चीज़ की कल्पना हुई हुई होती है, तो उसको वो एक्सपीरियंस कर रहा होता है। ठीक है बच्चों, उदाहरण से हम समझ लेते हैं कि किस तरीके से भारत के मामले में पश्चिम लोग सपेरा जादूगर की आकर्षक भूमि, नंगन धर्म सन्यासियों और हाथी या सच्चे प्रेम के प्रतीक के रूप में प्रसिद्ध ताजमहल देखना पसंद करेंगे। बच्चों ये वो सारे उदाहरण हैं जिसमें हम पहले से ही अपनी इमेजिनेशन बना रहे थे। जैसे जादूगर जब भी जादू दिखाता है हमें तो हम क्या करते हैं, पहले से वो हमारे माइंड में कि हाँ ऐसा होने वाला है, ये होगा, अगर आप लोगों ने क्लैप नहीं किया तो इसके साथ ये हो जाए, इसके संग वो, तो वो हमारे दिमाग में उस चीज़ की कल्पना बिठाते हैं और फिर वही चीज़ें हमें वो आसपास जब हम उस इन्वायरमेंट में पहुँचते तो वही चीज़ हम फील करते हैं। और इसी प्रकार से जैसे हम सच्चे प्रेम के प्रतीक ताजमहल देख सकते हैं और वृंदावन देख सकते हैं, राधा कृष्ण के प्रेम प्रतीक, तो जो हमें दिमाग में हमने पढ़ा होता है, इमेजिनेशन की होती है, कहीं पे देखा होता है, उससे निकले हुए जो थॉट्स होते हैं देखकर हमारे मन में, वो इमेजिनेशन उसकी तरह बना लेते हैं। जब हम वहाँ जाते हैं तो उसी ही वातावरण में हम वैसा ही महसूस करने लगते हैं। ठीक है, नेक्स्ट है पर्यटक मेहमान। बच्चों पर्यटक और मेहमान एक तरीके से कौन है? जैसे हम लोग, हम किसी भी देश विदेश में जाते हैं तो हम एक पर्यटक है, उनके लिए मेहमान होते हैं। ठीक है, दूसरे स्थान पर एक पर्यटक स्थल की पहचान न केवल उसके आकर्षण के आधार पर की जाती है, बल्कि स्थान में जाने वाले लोगों द्वारा भी समान रूप से की जाती है और इसे आर्थिक और सांस्कृतिक रूप से जोड़ती है। बच्चों कहने का तात्पर्य यह है कि जो एक व्यक्ति पर्यटक के रूप में जा रहा है किसी भी जगह पर, वो उसका आकर्षण से तो जाता ही जाता है, साथ में वहाँ के जितने भी लोगों का एक्सपीरियंस करता है। जैसे भारत में कोई भी व्यक्ति आता है वो बहुत सारी चीज़ों से आकर्षित होकर आता है, परंतु जो भारत के लोग हैं वो उससे भी कहीं ना कहीं प्रभावित होता है और उनके व्यवहार से इतना प्रभावित होता है कि वो जिस आकर्षण से आया था उस स्थल से वो और समय तक वहाँ रुक जाता है। और हमारी जो जिस भी व्यवहार से वो आकर्षित हुआ, जिस भी धर्म से उन लोगों से मिलकर वो प्रभावित हुआ, उनके सांस्कृतिक को और उनके सामाजिक रहन खान पीन को भी सीखता है और देखता है और लेकर जाता है। ठीक है। एथोग्राफी पर्यटकों को टकटकी लगाकर देखती है कि पर्यटक स्थानीय लोगों को कैसे देखती है इत्यादि। जैसे कि ऊपर उल्लेख किया गया है कि पर्यटक उसे आनंद को प्राप्त करना चाहेगा जिसकी उसने परिकल्पना की है, इसलिए यह समझना ज़्यादा महत्वपूर्ण है कि एक नृवंशविज्ञानी एथोग्राफी या एंथ्रोपोलॉजिकल ऐसे परिदृश्य से कैसे निपटता है जहां अतीत, वर्तमान, कल्पना और वास्तविक सभी उलझे गए हैं। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि एथोग्राफी या एंथ्रोपोलॉजिकल जिसे हम कह सकते हैं वो पर्यटक को टकटकी लगाकर देखता है कि वो उसके व्यवहार को देखता है, उसको जज करता है कि किस प्रकार से हमारा जो विज्ञान है वो उसके कि किसी भी एक अननोन पर्सन से मिलता है, अननोन कि उसके कल्चर को देखता है तो वो किस प्रकार से रिएक्ट करता है, किस प्रकार से उन सब चीज़ों को ऑब्जर्व करता है। वो सारी ही परिकल्पना जो उसके दिमाग में थी उस चीज़ से लेकर उस जगह से लेकर उस व्यक्ति से लेकर उसकी क्या परिकल्पना होती है, क्या एक्शन होता है उस चीज़ से जब वो मिलता है या उसको वो एक्सपीरियंस कर रहा होता है। जब भी हम किसी जगह पर जाते हैं तो उसके आनंद से जाते हैं कि हाँ यहाँ आनंद आएगा, ये चीज़ ज़्यादा एक्साइटमेंट है, यहाँ पे हम बहुत इंजॉयमेंट करेंगे, तो वो कहीं ना कहीं उस चीज़ को लेकर अपने मन में पहले से ही परिकल्पना कर लेता है कि हाँ यहाँ पर जाकर ऐसा अनुभव होने वाला है। वो मनोवैज्ञानिक ही हमें बताता है कि जब मानव पहले से ही अपने मन में परिकल्पना कर लेता है और फिर वो उस वातावरण को एक्सपीरियंस करता है तो वो किस तरीके से एक्शन करता है, किस तरीके से उसके जितने भी अनुभव होते हैं या फिर उसने जो भी अपनी इच्छाएं उस चीज़ से जुड़ी होती है उसकी वो पूरी होती है या नहीं होती, या वहाँ के लोग उसको किस तरीके से दिखाते हैं, उन सभी का अध्ययन एक तरीके से हमारा एथोग्राफी या एंथ्रोपोलॉजिकल द्वारा किया जाता है। और वो देखते हैं कि इन सभी वर्तमान सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक चीज़ों से वो उलझा हुआ जगह होती है, वो किस तरीके से उन सभी में रिएक्ट करता है। ठीक है। नेक्स्ट है मूल निवासी या मेज़बान। मैथिसन्स और वाल ने बताया है कि जब मेज़बान अपने मेहमानों के सामने आने पर अपने व्यवहार को बदल देते हैं, लेकिन जब पर्यटक वापस जाते हैं तो वह फिर से सामान्य हो जाते हैं। इसे एक सांस्कृतिक बहाव के रूप में देखा जाता है। बच्चों, कहने का तात्पर्य ये है कि कुछ विचारक है, उन्होंने मेज़बान मेज़बान वह लोग होते हैं जो भी वहाँ के मूल निवासी है, जो पर्यटक को हैंडल कर रहा होता है। जैसे हम भारत के लोग हैं, हम मूल निवासी, और जो भी विदेशी व्यक्ति है वो एक पर्यटक है, जिसे हम क्या कहते हैं, मेहमान कह सकते हैं, वो एक प्रकार से जब हमारे देश में आता है, हम लोगों से मिलता है, तो हमारा जो भी व्यवहार होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है। जैसे हमारे एग्जाम्पल घर पे ही रिलेटिव्स आते हैं, हमारा कुछ नेचर होता है उनके सामने बिल्कुल डिफरेंट बिहेवियर होता है और उनके पीछे जाने पर हम सामान्य हो जाते हैं। तो उसी की बात करते हैं मैथिसन और बालजी कि ये बताते हैं कि किस प्रकार से जब भी कोई मेहमान हमारे घर में आता है तो मेज़बान का जो व्यवहार होता है वो किस तरीके से बदल जाता है, उनके सामने कुछ होता है और पीछे कुछ होता है। उन्होंने इसकी संस्कृति के भाव के रूप में भी देखा है, जैसे ये अधिक प्रारूपी है। हालाँकि यदि व्यवहार में परिवर्तन एक अधिक स्थानीय घटना बन जाता है, जहाँ सांस्कृतिक परिवर्तन जो पर्यटकों के संपर्क में आने के कारण होता है और एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी के लिए सौंप दिया जाता है, तो यह उच्चारण का एक हिस्सा हो सकता है। इसे अनुवांशिक व्यवहार के रूप में देखा जा सकता है। बच्चों, मैथिसन्स और बालजी अपने विचारों से ही बताना चाहते हैं कि किस प्रकार से जब भी कोई पर्यटक हमारे देश में आता है, एक तरीके से मेज़बान है या फिर हम कह सकते हैं मूल निवासी है, अगर कोई भी विदेशी भारत का जापान चाइना से हमारे देश में आता है भारत के अंदर, तो हम उनका किस तरीके से आदर सम्मान करते हैं और किस तरीके से उनके जाने के बाद फिर से ही हमारा सामान्य नेचर हो जाता है, हमारा जो व्यवहार होता है वो सामान्य हो जाता है। और साथ ही यह भी बताते हैं कि किस प्रकार से हमारा जो संस्कृति है या फिर हम कह सकते हैं हमारा अनुवंशिक जो हमारे दादा परदादा का जो व्यवहार है वो किस तरीके से हमारे अंदर आता है, और यह अनुवांशिक व्यवहार के रूप में उन्होंने व्यक्त किया है कि यह पीढ़ी दर पीढ़ी भी जाता रहता है और इस तरीके से वो अपना मेहमानों के सामने, पर्यटकों के सामने अपना व्यवहार व नेचर बदलते रहते हैं। ठीक है, जैसे हम उदाहरण से समझ सकते हैं, भारत के हिल स्टेशन जो कि अंग्रेज़ों के पसंदीदा पर्यटन स्थल थे जो आज भी कायम हैं। उन्होंने हिल स्टेशन के बारे में बताया कि जो भारत के हिल स्टेशन है वो विदेशों को बहुत अच्छे लगते हैं और उसी की प्राथमिकता वह पर्यटकों को और आकर्षित करने के लिए और उनको और अच्छा दिखाने के लिए कि वो बार बार हमारे भारत जैसे देश में आए और यात्रा करें, उन सभी के लिए उन्होंने उनका जो व्यवहार है, वहाँ के जो लोगों का व्यवहार है वो बिल्कुल इतना सामान्य है कि उनके सामने कुछ और पीछे कुछ होता है, एक तरीके से हम ये कह सकते हैं। उन्होंने अपने विचारों में व्यक्त किया है मैथिसन और बालजी ने। ठीक है, नेक्स्ट विचारक है नैश ने चर्चा की है कि जब वह मेज़बान समुदाय पर्यटन स्थल बन जाते हैं तो अनुकूलन करते हैं। होटल, रिजॉर्ट्स और मनोरंजन केंद्रों के निर्माण के साथ मेज़बानों को उन सभी ज़रूरतों को पूरा करना होगा जो पर्यटक मेहमानों को जैसा महसूस करा सके। इसके लिए यह है कि मेज़बानों को एक और वातावरण बनाने के लिए अपने स्वयं के जीवन में बदलाव करने होंगे जो उनके रोज़मर्रा का हिस्सा नहीं है। नेशंस जी अपने विचारों में व्यक्त करते हैं कि जब भी बाहर से कोई पर्यटक हमारे देश में आता है या कोई भी मेहमान हमारे घर में आता है तो हमारा जो इन्वायरमेंट होता है वो बिल्कुल डिफरेंट होता है और साथ ही उन हमारा जो वातावरण होता है उनके अनुकूल नहीं होता। हमें उन, उनके अनुकूल बनाने के लिए या फिर उनको प्राथमिक आवश्यकता, उनको अच्छा व आनंद पहुँचाने के लिए हमें अपना रोज़मर्रा का जो रूटीन होता है, जो हमारा एक तरीके से वातावरण होता है, बिल्कुल चेंज करना होता है। जैसे अगर किसी भी पर्यटक को अच्छी चीज़ें चाहिए, मनोरंजन की चीज़ें चाहिए, वो कुछ समय के लिए या इंटरटेनमेंट के लिए आया है तो उसे हमें वैसा वातावरण देना पड़ता है। चाहे हम ये भी कह सकते हैं अगर कोई पर्यटक बहुत दूर से आया तो उसकी पहली प्राथमिकता क्या होती है, आराम करने की, खुद को फ्रेशन अप करने की, तो उसे एक होटल और रिजॉर्ट की ज़रूरत पड़ती है, तो वो उस तरीके से भी उसको वो सुविधा प्रदान कराने का इन्वायरमेंट प्रिपेयर करता है कौन, एक मेज़बान के बच्चों। नेक्स्ट है मानव विज्ञान के संदर्भ में पर्यटन की व्याख्या। अब ये वो टॉपिक है बच्चों जिसमें हम अब समझेंगे कि किस प्रकार से मानव विज्ञान ने की दृष्टि से पर्यटन को समझा गया है, उसको देखा गया है। हमने जितना पढ़ा वो एक इतिहास के बारे में जाना, मेज़बान कौन होते हैं, मेहमान कौन होते हैं, पर्यटक कौन होते हैं, कौन से स्थल होते हैं, साथ ही इसमें धर्म आस्था से जुड़े जितने भी एक स्थल होते हैं उसको देखने के लिए भी पर्यटक आते हैं। मतलब ये एक तरीके से हम कह सकते हैं हमारा इतिहास, हमारा गौरव, हमारी संस्कृति, हमारे स्मारक, एक तरीके से हमारा पूरा कल्चर इसमें डिफाइन किया जाता है इतिहास के अंदर कि किस प्रकार से पर्यटक देखने आते हैं, उन सभी का अध्ययन करना हमारा मानव विज्ञान के अंतर्गत आता है। अब हम देखेंगे कि मानव विज्ञान के संदर्भ में पर्यटन की दृष्टि की व्याख्या कीजिए। अब समझेंगे किस प्रकार से मानव विज्ञान ने अपनी दृष्टि में पर्यटन को समझा है। पहला है पर्यटन मानव विज्ञान ने पर्यटक स्थल के मूल निवासी के जीवन और व्यवहार के तरीके पर अधिक ध्यान केंद्रित किया है, जिसे अधिक लोकप्रिय रूप से मेज़बान कहा जाता है। बच्चों, मेज़बान अभी हमने समझा कि मेज़बान कौन होते हैं, वहाँ का मूल निवासी। जैसे हम भारत के लोग हैं, हम मूल निवासी हैं, विदेश से कोई व्यक्ति आता है तो वो पर्यटक या फिर मेहमान कहलाता है। और इस प्रकार से जो मानव विज्ञान है उन्होंने मूल निवासी का जो भी रहने का, रोज़मर्रा की ज़िंदगी, उनका कल्चर, उनका सामाजिक सांस्कृतिक, उसका रहना खाना, उनके त्यौहार, उन सभी का या वह उनके व्यवहार का अध्ययन करते हुए उन्होंने उनको एक मूल निवासी के साथ मेज़बान रूप दिया है। ठीक है, नेक्स्ट है मानव शास्त्रीय अन्वेषण। अन्वेषण का मतलब खोज होता है कि विषय के रूप में पर्यटन को शामिल करने से मानव शास्त्रीय ज्ञान के विस्तार को एक नया आधार मिला। हालाँकि समय बीतने के साथ पर्यटन का अध्ययन करने वाले मानव विज्ञानियों के हित व्यापक हो गए। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि जब मानव शास्त्र शास्त्रों के अकॉर्डिंग जब खोज की गई, धीरे धीरे हमें उनके व्यवहार को जानना समझने का उत्सुक और साथ ही उसको जानने का जो उत्साह हमें मिला, पर्यटन की ओर लेके चला गया और धीरे धीरे हमें बहुत सारे टॉपिक्स व मानव को समझने की प्रक्रिया को और भी उत्साहित करने लग गए और धीरे धीरे हमने जितना भी पर्यटन का अध्ययन करना था, हमें बहुत सारे टॉपिक में मिलते गए कि हाँ इसको भी अध्ययन करना है, तभी हम मानव के रहन सहन आने जाने खान पान चीज़ को समझ सकते हैं और उसका अच्छे से अध्ययन कर सकते हैं। और इस प्रकार हमें मानव शास्त्र का अध्ययन करते हुए, खोज करते हुए हमें पर्यटन की एक महत्वपूर्ण भूमिका या फिर हम कह सकते हैं एक तत्व मिला जो पर्यटन की ओर ले जाते हुए पर्यटन को भी आगे बढ़ाता है। जैसे पर्यटन के कारण व्यक्ति और समाज कैसे बदलते हैं। बच्चों, जब भी पर्यटन यात्रा की बात आती है तो हम व्यक्ति कोई भी किसी भी वजह से यात्रा करता है और किस प्रकार से वो यात्रा करता है, उसका समाज में क्या इफ़ेक्ट देखने को मिलता है, वो चीज़ हमने नोटिस की मानव शास्त्रों के विज्ञान के अकॉर्डिंग, ठीक है। नेक्स्ट है पर्यटक और मेज़बान कैसे बातचीत करते हैं। एक नया या अननोन पर्सन किस प्रकार से उस व्यक्ति से, वो दोनों ही एक दूसरे से अननोन होते हैं, वो किस तरीके से बातचीत करते हैं, उसको समझने की कोशिश की है। साथ ही वह क्या साझा करते हैं और किस प्रकार से जब वो एक दूसरे से बातचीत करते हैं तो क्या-क्या चीज़ों को एक दूसरे के साझा मतलब एक दूसरे को देते हैं, ऑब्जर्व करते हैं उनके संस्कृति, उनका पहनावा। हम क्या करते हैं, हम लोगों को बाहर के आए विदेशी लोगों को देखते हैं, उसको ऑब्जर्व करते हैं, जो जो चीज़ें अच्छी होती है, जो हमें अच्छा लगता है पहनावा ओढ़ना, वो चीज़ें हम फैशन में ले आते हैं और उस चीज़ को अपनाने लग जाते हैं। इसी प्रकार से जब विज्ञान ने पर्यटन का अध्ययन करते हुए ये समझा कि किस प्रकार से मेज़बान बातचीत करते हैं नए पर्यटकों से, तो उन दोनों के बीच में क्या-क्या साझा होता है, क्या-क्या चीज़ें एक दूसरे में ट्रांसफ़र होती हुई दिखाई देती है। साथ ही नेक्स्ट है पर्यटक और मेज़बान संपर्क के कारण जो गतिशील होते हैं और किस प्रकार से उनके उन दोनों के बीच में क्या-क्या कम्युनिकेशन, क्या-क्या चीज़ें होती है, उन सभी का भी क्या गतिशील की क्रिया उनको दिखाई देती है, क्या-क्या चीज़ें ट्रांसफ़र हो रही होती है, चाहे वो बात हो, सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, कुछ भी चीज़ हो सकता है जो ट्रांसफ़र होती हुई दिखाई देती है। नेक्स्ट है नई पहचान और आत्मचरित्र निर्माण होता है। जब भी हम किसी अननोन पर्सन से मिलते हैं, जैसे कोई विदेशी होता है और हम देश के लोग हैं, हम, हम साड़ी पहनते हैं और वो जीन्स टॉप पहनते हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमारा चरित्र, हमारी आत्मा, हमारा पहनावा कहीं ना कहीं चेंजेस होता हुआ दिखाई देता है। हमें भी एक नई पहचान मिलती है। हमारा जो चरित्र है वो साथ ही उन लोगों से मिलकर उसमें भी चेंजेस देखने को मिलते हैं और एक नया चरित्र, एक नई पहचान हमें भी अपने व्यवहार में देखने को मिलती है। इसके ऊपर अध्ययन करता है। नेक्स्ट है इन सभी पहलुओं के संयोजन के रूप में उभरता हुआ एक नया अर्थ निकलता है पर्यटन का। बच्चों, ये सारे ही पॉइंट्स वो है कि पर्यटन का अध्ययन किया जब मानव विज्ञान ने कि किस प्रकार से उसका अध्ययन किया करना चाहिए और अध्ययन करते करते हमें ये सारे ही वो पॉइंट मिल गए और उसमें जुड़ गए कि हाँ ये भी एक अध्ययन का पहलू है। अगर हम इसे समझ लेते हैं तो हम पर्यटन को बड़ी ही आसानी से समझ पाएंगे, क्योंकि पर्यटन एक यात्रा है और किस किन किन कारणों से, किस किस चीज़ों से एक मनुष्य प्रभावित होता है, क्या डेवलपमेंट होता है, क्या चेंजेस होते हैं, क्या उनके अंदर बदलाव देखने को मिलते हैं, वो सारे ही पॉइंट इन सभी चीज़ों से हमें डिफाइन करने या फिर हम कह सकते हैं वेरीफाई करने का एक मौका मिल जाता है। ठीक है, मानव विज्ञान की मुख्य शाखाएं सभी एक दृष्टिकोण या दूसरे से पर्यटन के अध्ययन में शामिल है। यद्यपि सामाजिक संगठन, इतिहास, सांस्कृतिक परिवर्तनों, प्रवास, पर्यावरण, लिंग, स्तरीकरण, अनुष्ठान और पहचान जैसे प्रमुख कार्य पर्यटन में सामाजिक, सांस्कृतिक मानव वैज्ञानिक द्वारा किया जाता है। बच्चों, मानव विज्ञान की मुख्य शाखाएं सभी के दृष्टिकोणों से, चाहे वो पर्यटक हो चाहे वो वहाँ का मूल निवासी हो, उन दोनों ही स्थिति को ध्यान में रखते हुए, उन दोनों के ही दृष्टिकोणों को ध्यान में रखते हुए उनका अध्ययन करते हुए उनमें डेवलपमेंट, उनके चेंजेस, उनकी रिक्वायरमेंट, उनके क्या क्या पर्यटन को लेकर चीज़ों की रिक्वायरमेंट होती है, प्राथमिक आवश्यकता बनती है, उनकी सांस्कृतिक स्थितियाँ क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, वो सभी ही उन्होंने यहाँ दर्शाते हुए बताया है कि किस तरीके से वो एक दूसरे से प्रभावित होते हैं और एक नई मानव विज्ञान के द्वारा उन सभी को सिद्ध करने में, उनका अध्ययन करने में महत्वपूर्ण भूमिका मिलती है और हम अपना उसी दिशा की ओर अपना डेवलपमेंट करते भी दिखाई देते हैं। ये वो सारे ही पहलू कह सकते हैं जब भी कोई पर्यटक हमारे देश में आता है तो उन्हें चाहिए होते हैं। अगर ये सारी चीज़ें उन्हें हमें पता चल जाए कि ये चीज़ें चाहिए तो हम अच्छे से अपने देश के अंदर उत्पादन कर सकते हैं, उन चीज़ों को, उनकी सर्विसेज पूरी कर सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ा महत्वपूर्ण कारण बन जाता है कि ये सारे तत्व हमें पहले से पर्यटन के द्वारा भी पता चल जाते हैं और लोगों को इससे रोजगार भी मिलता है और अपने देश की इकोनॉमिक्स को हम बढ़ाने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा सकते हैं इन सभी तत्वों को जानकर। ये सब हम किस प्रकार से जान पाए, मानव विज्ञान का जब अध्ययन हुआ उन सभी चीज़ों में हमने इन सब पॉइंटों को जाना। ठीक है बच्चों, कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। दूसरी शाखाएं भी पीछे नहीं हैं। धरोहर स्थल और संग्रहालय ऐसे स्थान हैं जहां पर्यटक जाना पसंद करते हैं। पुरातत्व मानव विज्ञानियों ने पुरातत्वविदों के साथ मिलकर विरासत वाली इमारतों, स्मारकों और महत्वपूर्ण संग्रहालयों को जनता के लिए अच्छी स्थिति में रखा है। संग्रहालय की शिल्पकृतियों को इकट्ठा करना और उन्हें जनता के सामने प्रदर्शित करना भी उनका काम है। इससे पर्यटन और पुरातत्व के साथ सहयोग का विकास हुआ है, जिसे पुरातन पर्यटन सहयोग या साझेदारी के रूप में जाना जाता है। बच्चों, पुरातन मतलब पुराना इतिहास हम कह सकते हैं, उन सभी का अध्ययन किया है हमारे मानव विज्ञानियों के द्वारा। जितने भी हमारे संग्रहालय, धरोहर स्थल है, जो भी हमारे बुजुर्गों से मिलती है, हमें ज़मीनों को खोद कर मिलती है। जब भी मानव विज्ञान किसी का अध्ययन करते हैं पुरानी चीज़ों का, तो उन सभी चीज़ों से हमें कुछ ना कुछ मिलता ही ज़रूर है, है ना। तो जब हम किसी चीज़ की खोज करते हैं तो हमें बहुत सारे ऐसे एक तरीके से बहुत सारे पॉइंट्स मिलते हैं। जैसे हम कह सकते हैं हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, कुछ ऐसे पर्यटन स्थल हम कह सकते हैं जहाँ पर खोज करने पर हमें उनके रहने सहने, खाने पीने और उनका क्या शासन था, क्या प्रक्रिया थी, उनका रीति रिवाज क्या था, वो सभी देखने को मिलता है। ऐसे ही जब हम किसी चीज़ की खोज के लिए निकलता है मानव विज्ञान तो उन्हें बहुत सारी चीज़ों का अध्ययन करने में सहायता मिलती है। जैसे हमारा धरोहर स्थल हो गई, हमारे संग्रहालय हो गए, हमारे शिल्पकृतियाँ हो गई, जो जैसे हम नटराज की मूर्तियाँ कह सकते हैं, बहुत सारे शासकों ने राज किया, उन्होंने अपने अपनी अलग अलग शिल्पकृतियाँ बनाई, वो देखने को मिलती है। धरोहर जैसे हम कह सकते हैं ताजमहल हो गया है ना, संग्रहालय बहुत बड़े हमारे संग्रहालय देखने पे, म्यूज़ियम देखने को मिलते हैं जहाँ पर बहुत सारे साइंस की चीज़ें या साइंस से जो भी पास चीज़ें होती हैं उन सभी के कुछ ना कुछ अवशेष देखने को हमें मिलते हैं। वो सारे ही चीज़ें कहीं ना कहीं हमें फिर से उसको बरकरार रखते हुए हम म्यूज़ियम में वह ऐसी संस्कृति को फिर से बरकरार रखते हुए उसकी और मेहनत करते हैं और उसको और निखारते हैं, जिससे पर्यटक उन चीज़ों से प्रभावित होकर हमारे देश में भ्रमण करें और उन सभी का अध्ययन करने का जो एक मौका दिया, एक सुनहरा मौका या उजागर किया है, वो कहीं ना कहीं मानव विज्ञान के द्वारा ही सिद्ध हो पाया। अगर ये लोग किसी भी तरीके का एक्सपेरिमेंट नहीं करते, चीज़ों को नहीं जानते कि मानव किस तरीके से यात्रा करता है, किस चीज़ से प्रभावित होता है, क्या क्या जानने के उसके पर्यटन आकर्षण केंद्र है, उन सभी को अगर मानव विज्ञान हमारे सम्मुख नहीं लेके आता तो शायद ही आज हम इन सभी चीज़ों के बिना अधूरे होते, कभी भी अपना इतिहास नहीं जान पाते। तो ये वो सारे तत्व एक तरीके से मानव विज्ञान के द्वारा हम एक पर्यटन को भी समझ पाएँ और मानव के व्यक्तित्व को भी समझने में हमें महत्वपूर्ण भूमिका मिली है। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है भाषा और प्रतीकों के माध्यम से पर्यटक और मेज़बानों के बीच जो संचार होता है वह समकालीन भाषाई मानव विज्ञानियों के लिए अध्ययन का एक महत्वपूर्ण क्षेत्र है। भाषा और इशारों का यह आदान प्रदान एक ऐसा तरीका है जिसके द्वारा बाहरी व्यक्ति और अंदरूनी, जिसे बाहरी व्यक्ति बच्चों मतलब कि आउट ऑफ कंट्री का कोई सदस्य, अंदरूनी मतलब देश के अंदर के व्यक्ति, व्यक्तियों में एक दूसरे के लिए उन दिनों के लिए विश्वास पैदा करते हैं जिस समय वह एक दूसरे के संपर्क में होते हैं। ये भाषाई मानव विज्ञानियों को इस तरह के चल रहे मौखिक और आलंकारिक प्रसारण का विश्लेषण करने के लिए वैचारिक स्थान प्रदान करती है। बच्चों, भाषा भी कहीं ना कहीं अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है हमारे कम्युनिकेशन के अंदर। अगर हम एक दूसरे का कम्युनिकेशन नहीं समझ पाएंगे, इशारा नहीं समझ पाएंगे, तो हम ये भी नहीं समझ पाएंगे कि व्यक्ति क्या कहना चाहता है, या हम ये नहीं समझ पाएंगे कि उसे क्या रिक्वायरमेंट है। तो इसी प्रकार से जब भी एक पर्यटक और एक पर्यटन स्थल के मूल निवासियों से मिलता है तो हम उसके बातों से, उसके विचारों से समझ पाते हैं उसे कि उसे क्या रिक्वायरमेंट है, क्या ज़रूरत है, किस परेशानी में है। साथ ही यह एक कंफर्ट जोन भी पैदा करता है भाषा अपनी आदान प्रदान कर कर कि किस प्रकार से वो एक कंफर्ट जोन में उस व्यक्ति के साथ कैसा व्यवहार करता है और दूसरे अन्य व्यक्तियों के संग कैसा व्यवहार कर सकता है, उसका अध्ययन करने के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका हमें मानव विज्ञान के द्वारा प्रदान की जाती है कि अगर मानव विज्ञान इन सब चीज़ों का आविष्कार नहीं करता, इन सब चीज़ों पे एक्सपेरिमेंट नहीं करता, तो शायद हम इन सब चीज़ों को, इशारों को, इतिहास किस तरीके से रहा है उसको नहीं समझ पाते, किस तरीके से हमने बोलना, लिखना और अन्य भाषाओं का अध्ययन किया है ये भी हम नहीं सीख पाते, ना ही हमें पता होता कि किस प्रकार से लोग अपनी बातों को अपने लोगों के संग किस तरीके से व्यवहार करते हैं, या फिर जब वो कंफर्ट जोन में आ जाते हैं उस व्यक्ति के संग तो कैसा रिएक्ट करते हैं और अननोन पर्सन के संग कैसा रिएक्ट करते हैं, और उसकी मौखिक व अमौखिक जो भाषाएँ हैं उसको हम समझ पाए हैं किसके वजह से, मानव विज्ञान के वजह से ही हम समझ पाए हैं। अगर वो अध्ययन नहीं करता तो हम ये सारी चीज़ें नहीं समझ पाते। ठीक है बच्चों, नेक्स्ट है भौतिक मानव विज्ञान पर्यटन से जुड़े विभिन्न कार्य क्षेत्रों के समान रूप से अध्ययन करता है। उदाहरण के लिए मानवतीय भौतिक मानव विज्ञान की एक लोकप्रिय शाखा है जो पर्यटकों को बेहतर सेवाओं के लिए योजनाओं को तैयार करने के लिए मानव विज्ञान माप मापों का उपयोग करती है। विभिन्न प्रकार के मानव शरीर के मापन, भूमि, वायु या समुद्र में प्रयुक्त वाहनों की सीटों के निर्माण में सहायता कर सकते हैं, जो लंबी दूरी की यात्रा करने वाले पर्यटकों के बेहतर आराम प्रदान करा सकते हैं। बच्चों, कहने का तात्पर्य यह है कि अगर हम मानव का जो भौतिक विज्ञान है उसको नहीं समझ पाते तो कहीं ना कहीं हम मानव के जीवन का जो भी मापन तोलन की वो कैसे वातावरण में क्या रिएक्ट करता है, कहीं पर उसे जाना है, उसकी प्राथमिक आवश्यकता क्या है, उन सभी को हम समझ नहीं पाते। अगर वो लंबी दूरी की यात्रा करना चाहता है तो उसे क्या क्या समस्या का सामना करना पड़ा, कम की या फिर गर्म इलाके में, ठंडे इलाके में उसका क्या एक्टिविटी है, क्या एक्शन होते हैं, उन सभी चीज़ों को हम शायद से नहीं समझ पाते। ठीक है, इसके अलावा थाईलैंड जैसे जगहों पर जहां यौन पर्यटन को बढ़ावा दिया जाता है, वहां शारीरिक मानव विज्ञानी एड्स जैसी यौन रोग जनित बीमारियों के विश्लेषण में बड़ी भूमिका निभा सकते हैं, क्योंकि इसका पर्यटक पर गहरा प्रभाव पड़ता है। अतः यह कहा जा सकता है कि पर्यटन के अध्ययन में मानव विज्ञान की विभिन्न शाखाओं को गंभीरता से शामिल किया गया है। बच्चों, पर्यटन एक प्रकार से हमें मानव विज्ञान जब अध्ययन हुआ पर्यटन का तो हमने बहुत सारी चीज़ों का अध्ययन किया, हमने बहुत सारी बीमारियों का, जैसे एड्स की बीमारी अन्य बारे में जाना, और इस प्रकार हमने पर्यटन को बढ़ावा दिया। जैसे हम कह सकते हैं स्वास्थ्य पर्यटन की ओर हमने बढ़ावा दिया है ना, और चिकित्सा के और पर्यटन के ऊपर बढ़ावा दिया। तो कहीं ना कहीं जब मानव विज्ञान का अध्ययन ने किया कि वो किस इन्वायरमेंट में, किस वातावरण में अपना क्या रिएक्ट करता है, किस चीज़ों से प्रभावित होता है, क्या चीज़ें उसके लिए रिक्वायरमेंट है, क्या नहीं है, उन सभी का जब हमने अध्ययन किया, हमने शुरुआत पर्यटन से की थी, पर हमने एक व्यक्तित्व को भी समझा कि मानव कैसे इन्वायरमेंट में, कैसी जगह पर क्या चीज़ से आकर्षित होता है और क्या रिएक्ट करता है। उन सभी चीज़ों को गंभीरता से हमने पर्यटन के विज्ञान के अंदर जब हमने पढ़ा तो इन सभी चीज़ों को शामिल करते हुए हमने उन सभी का अध्ययन किया और इस प्रकार से चैप्टर ख़त्म होता है। बच्चों अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। सो चलते हैं इसके इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ओर। सो इसके क्वेश्चन आंसर को देख लेते हैं बच्चों की किस तरीके से क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं। पहला है, मानव विज्ञान के संदर्भ में पर्यटन की व्याख्या कीजिए, या तो ऐसा क्वेश्चन पूछा जा सकता है, या फिर पर्यटन में अध्ययन के कौन से क्षेत्र है जिस पर मानव विज्ञानी समकालीन समय में अध्ययन केंद्रित करता है। बच्चों इसके अंदर आपको मानव ने किस प्रकार से पर्यटन को लेकर उसका अध्ययन किया, उसके सामाजिक सांस्कृतिक पहलुओं के ऊपर ध्यान आकर्षित किया, उन सभी पहलुओं को आपको इस क्वेश्चन के अंदर एक्सप्लेन करना है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है बच्चों, मानव विज्ञान में पर्यटन के अध्ययन का इतिहास बताएं, या वेलम स्मिथ कौन है, किन परिस्थितियों ने उन्हें पर्यटन पर काम करने व होस्ट्स एंड गेस्ट्स पुस्तक प्रकाशित करने के लिए प्रेरित किया। इस तरीके से दोनों क्वेश्चंस में आपको पूछे जा सकते हैं। एक ही क्वेश्चन का आंसर होगा, आपको मानव विज्ञान के इतिहास के बारे में बताना है और इतिहास में कुछ महत्वपूर्ण विचारक रहे हैं जैसे वेलम स्मिथ, तो इन यही एक जन्मदाता है पर्यटन के पुस्तक के, तो हम इस तरीके से कह सकते हैं इन्हीं ने इतिहास की शुरुआत की और बहुत सारे विचारकों ने उनका आगमन किया, उनको मानते हुए और आगे बढ़ाया और आज पर्यटन उद्योग के रूप में आज हम देख सकते हैं पर्यटन को। तो वो सारे पॉइंट्स आपको इसमें एक्सप्लेन करने हैं। अगर कोई डाउट हो तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट्स कर सकते हैं। अगर आप लोग कहेंगे कि मैम इनके क्वेश्चन आंसर बना दीजिए तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट्स करें। ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहे तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस चैनल में आपको मिलती रहती है। थैंक यू बच्चों।